Hello everyone, very welcome to my channel. So in this video we are going to discuss about 30 most important MCQs on sociology of planning and development. तो इसमें हम नियोजन और विकास का समाजशास्त्र, ये हमारा एक टॉपिक रहेगा, ठीक है, और इस पर हम MCQ सॉल्व करेंगे। ये वीडियो हिंदी एंड इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में होने वाला है, तो आप पूरा वीडियो देखें एंड जो ये MCQs हैं पहले खुद से सॉल्व करने की ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। ओके, तो आज का हमारा क्वेश्चन नंबर वन देख लेते हैं क्या है। Question number one is, in general on what basic the development of a country can be determined. सामान्यतः किसी देश का विकास किस आधार पर निर्धारित किया जा सकता है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो ऑप्शंस देख लेते हैं। On per capita income, average interview, health status of the people या फिर all of the above. Hindi में भी अच्छे से ऑप्शंस पढ़ें, ठीक है, एंड पहले खुद से सोचें क्या होना चाहिए। ऑप्शंस ये पूछ रहा है कि on what basis the development of country can be determined. Development, तो development अगर हमें देखना है तो हम देखेंगे on the these A, A is the correct answer, per capita income, ठीक है, पर कैपिटा इनकम के बेसिक्स पे हम development देख सकते हैं किसी भी कंट्री का। Next is, who is the deputy chairman of National Institute of Transformation of India, that is NITI Aayog. ठीक है, तो इसमें से आप ये नीति आयोग की फुल फॉर्म भी याद कर सकते हैं, ठीक है, National Institute for Transformation of India, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो भारतीय, सॉरी, राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्था मतलब नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? Options are doctor Rajiv Kumar, Shri V K Saraswat, professor Ramesh Chand या फिर डॉक्टर वी के पॉल। तो देखिए इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसका आंसर होगा ए। बट अब नए बन चुके हैं, जो उपाध्यक्ष हैं, नए चेयरमैन हैं जो नए बन चुके हैं, उनका नाम आप नोट कीजिए। उनका नाम है श्री सुमन पैरी, ठीक है। और ये बने कब हैं? तो ये बने हैं एक मई ट्वेंटी ट्वेंटी टू को, नीति आयोग के new deputy chairman. Okay, note down कर लीजिए। Next is, when was NITI Aayog formed? NITI Aayog का गठन कब हुआ था? फिफ्टींथ जनवरी ट्वेंटी फिफ्टीन, टेन जनवरी ट्वेंटी फिफ्टीन, फाइव जनवरी ट्वेंटी फिफ्टीन या फिर वन जनवरी ट्वेंटी फिफ्टीन। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक जनवरी सन दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार पंद्रह को नीति आयोग जो था फॉर्म हो गया था। इससे पहले इसका नाम क्या था? प्लानिंग कमीशन।
जो बना था हमारा 1950 में। आफ्टर that 1 जनवरी 2015 से इसको नीति आयोग कहने लगे। Next is who said this social prosperity means that human being should be happy, citizen should be free and the nation should be great. सामाजिक संपन्नता का अर्थ है मनुष्य सुखी हो, नागरिक स्वतंत्र हो और राष्ट्र महान हो। ये किसने कहा था? Options are Victor Hugo, Karl Polanyi, Karl Marx, Robert B Street. इस क्वेश्चन में मुझे थोड़ा डाउट है, अभी मैं ए के साथ जाना चाहूँगी। नेक्स्ट मैं आपको कमेंट में क्लियर करके बता दूँगी। इसका आंसर विक्टर ह्यूगो होगा अकॉर्डिंग टू मी अभी के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट फाइव पर चलते हैं। द बुक, बुक का नाम है India's economy policies preparing for the twenty first centuries written by who? India's economic policy preparing for the twenty first century इस किसके द्वारा लिखी गई? Options are Bimal Jalan, Y, V Reddy, Rangarajan या फिर मनमोहन सिंह। तो ये लिखी गई थी बाय द विमल जालन, ठीक है, सॉरी जालान, ये आप याद रखिएगा, बुक का नाम ये है। Okay, so next question is who has considered economic factors as the main factor of social change? आर्थिक कारकों को ध्यान से पढ़िए, इकोनॉमिक फैक्टर्स को सामाजिक परिवर्तन का मुख्य कारक कौन मानते हैं? Toynbee, Karl Marx, Aristotle, Max Weber. तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो हो जाएगा बी, कार्ल मार्क्स। ठीक है, जो कार्ल मार्क्स हैं, हम सभी पता है हम सभी को, वो हर चीज़ के पीछे इकोनॉमिक फैक्टर को मानते हैं, तो वो सोशल चेंज के पीछे भी इकोनॉमिक फैक्टर को मानते हैं। बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next is which is the main cause of social change according to Karl Marx. यहाँ पूछा जा रहा है कि कार्ल मार्क्स के अनुसार सामाजिक परिवर्तन का मुख्य कारण क्या था। Options are mechanical, economic, revolution या फिर पॉलिटिकल चेंज। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो आंसर है वो हो जाएगा इकोनॉमिक, आर्थिक, ठीक है, ये हो जाएगा। Next is question number eight, who has considered religion as a factor of economic development? धर्म को आर्थिक विकास के कारक के रूप में किसने माना था? Toynbee, Max Weber, Karl Marx, Robert B Street. तो इसका आंसर हो जाएगा Max Weber. Next is question number nine, what is industrialisation? औद्योगिकीकरण क्या है? एवोल्यूशन है, development है, या फिर ए बी बोथ, या फिर नन ऑफ द अबव। तो जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है ये हो जाएगा सी बोथ। ठीक है, development तो है ही, साथ साथ में एवोल्यूशन भी है, क्योंकि एवोल्यूशन से चेंजेस जो दिखाने को मिलते हैं वो इंडस्ट्रियलाइजेशन में भी मिलते हैं। Next is which of the following is not include in the parameters of sustainable development. Sustainable development एक ऐसा टॉपिक है जो आपके बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा जाता है, तो इसमें से ऐसा कौन सा है जो सतत विकास के मापदंडों में शामिल नहीं है? Options are carrying capacity, inter and intra generation equity, gender disparity, diversity या फिर नन ऑफ द अबव।
इसका आंसर हो जाएगा डी। ये सभी के सभी सही हैं तो डी वाला हो जाएगा। Next, the book the principle of political economic taxation 1917 has been written by who? तो ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? David Ricardo, Malthus, John Stuart Mill या फिर Karl Polanyi. क्वेश्चन नंबर 11, तो इसका आंसर हो जाएगा डेविड रिकार्डो। डेविड रिकार्डो के द्वारा ये बुक लिखी गई। Next is which of the following UN commission is responsible for reviewing process in the implementation of Agenda 25 and the Rio Declaration on Environment and Development. ठीक है, आ, हिंदी में भी मैं पढ़ देती हूँ। इनमें से कौन सा संयुक्त राष्ट्र आयोग एजेंडा 21 और आ, पर्यावरण और विकास पर रियो घोषणा के कार्यान्वयन में प्रगति की समीक्षा के लिए जिम्मेदार है? Options are United Nation Disarmament Commission, United Nation Statistical Commission, United Nation Commission on Sustainable Development that is CSD, या फिर United Commission sorry United Nation Commission on Human Rights. तो अच्छे से पहले क्वेश्चन को समझिए, क्या पूछ रहा है कि जो एजेंडा 21 है, ठीक है, और पर्यावरण और विकास पर जो रियो घोषणा हुई थी, उस दोनों के लिए कौन सा एक, जो कमीशन है वो जिम्मेदार रहा था। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, that is CSD, United Nation Commission on Sustainable Development. Okay, now question number 13, who is the author of the book and the book name is Principle of Political Economy 1820? Max Weber, Thomas Robert Malthus, David Ricardo, none of the above. अभी इससे पहले एक और इससे रिलेटेड बुक आई थी बट उसका ईयर अलग था, ध्यान होगा अगर आपको। तो ये लिखी थी थॉमस रॉबर्ट मैल्थस ने, ठीक है, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next is the United Nation Commission on Sustainable Development that is CSD, जो अभी हमने पहले पढ़ा, was established by UN General Assembly in the year of. तो कौन से ईयर में ये जो CSD है ये इस्टेब्लिश्ड हुआ by the UN General Assembly? ठीक है, सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र आयोग की स्थापना संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा किस वर्ष की गई थी? ऑप्शन देख लेते हैं, 1992, 1993, 1994 या फिर 1995। तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बयानबे, नाइनटीन नाइन्टी टू में दिसंबर में, ठीक है। Next is who is the author of the book Principle of Economy 1848? तो ये बुक का नाम है प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमी, इसके कौन ऑथर हैं? Adam Smith, Herbert Spencer, Malthus या फिर John Stuart Mill. Principle of Economy in 1848 ये लिखी गई थी by the John Stuart Mill. और अभी हमने पहले जो पढ़ा था प्रिंसिपल ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी, उसमें पॉलिटिकल था 1820 by Malthus and Principle of Economy by John Stuart Mill.
Next is economic development is related to which type of growth national income. तो आर्थिक विकास का संबंध राष्ट्रीय आय की किस प्रकार की वृद्धि से होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, रियल नेशनल इनकम से। Next is in which year the term sustainable development came into existence. सतत विकास शब्द किस वर्ष आया था? Eighteen, nineteen eighty seven, nineteen eighty, nineteen seventy eight, nineteen ninety two. तो जो सस्टेनेबल development जो सी एस डी थी वो 1992 में बनी थी, पर जो सस्टेनेबल development टर्म था ये आया था 1987 में, आया था बाय द ब्रुंटलैंड रिपोर्ट द्वारा। ठीक है, next is what are the primary goals of sustainability. Sustainability मतलब धारणता के प्राथमिक लक्ष्य क्या हैं? ऑप्शंस देख लेते हैं। The end of poverty and hunger, better standards of education and health care particularly as it's pertains to water quality and better sanitation, to achieve gender equality, sustainable economic growth while promoting jobs and stronger economies. देखिए इसमें पूछ रहा है प्राइमरी गोल्स, मतलब जो उसका पहला गोल है वो है A, poverty. To end poverty is a primary goal of sustainability. Next is 19, which of the following is not an example of an economic planning region. ठीक है, options are agriculture planning region, mining, industrial या फिर टाउन। तो इसका आंसर जो है वो हो जाएगा D, town. Next is what is sustainable development. अब सस्टेनेबल development होता क्या है वो देख लेते हैं हम। ठीक है, ऑप्शंस में देखते हैं। Options are the development that meets the need of the present without compromising the ability of future generation to meet their own needs. Okay, option B, to conserve natural resources and to develop alternate source of power while reducing pollution and harm to the environment. Next, it is the practice of developing land and construction project in a manner that reduce their impact on the environment by allowing them to create energy efficient models of self-sufficiency. आप बगल में हिंदी वाला साथ में पढ़ते रहे। एंड लास्ट है हमारा ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, सब समझ गए। तो इसका आंसर क्या है कि व्हाट इज सस्टेनेबल development. जो तीनों के तीनों जो ऑप्शंस हमने पढ़े ना, ये सब सस्टेनेबल में आते हैं। तो डी इसका हो जाएगा कि सभी के सभी सही हैं, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next is 21, former president doctor Abdul Kalam Azad जो थे, उन्होंने जो पी यू आर ए था उसको वो क्या बताते हैं, पी यू आर ए क्या था उस टाइम। ठीक है, इसका जो फुल, फुल मीनिंग पूछा जा रहा है। Options are a model for growth of the metro cities, providing urban amenities in urban area, providing urban amenities in rural area, या फिर a plan for urban and rural area. तो जो ये पी यू आर ए है, जो ये पूरा है, इसका जो है मीन्स उस टाइम जो था वो ये था।
C, providing urban amenities in rural area, ग्रामीण क्षेत्रों में शहरी सुविधाएं उपलब्ध कराना। Okay, next is 22, which of the following is not a factor for social change in India? इनमें से कौन भारत परिवर्तन का कारक नहीं है? Caste, language, religion and census. तो भारत में चेंजेस का परिवर्तन नहीं है तो वो हो जाएगा लैंग्वेज, भाषा। Next is human development index is a composite of word. तो ह्यूमन development इंडेक्स जो है भारत, अ, मानव विकास सूचकांक जो है, जो एच डी आई है, इनमें तीन चीज़ें आती हैं, वो कौन सी हैं? Income, trade, investment, poverty, human rights, unemployment, income, health, education, health education and quality of life indicators. तो इसका आंसर हो जाएगा सी, आय, आय, स्वास्थ्य और शिक्षा। इनकम, हेल्थ एंड एडुकेशन में जो एच डी आई है इससे पता लगती है। Next is who is the father of classical economic theory? शास्त्रीय आर्थिक विचार के जो जनक हैं वो कौन हैं? ठीक है, options are Adam Smith, David Ricardo, Karl Marx, Joseph Schumpeter. तो इसका आंसर हो जाएगा ए, एडम स्मिथ को हम शास्त्रीय आर्थिक विचार या फिर क्लासिक इकोनॉमिक थ्रो के जनक मानते हैं। Next is 25, who is the following is the author of the book? और बुक का नाम है इकोनॉमी एंड society. इसके लेखक कौन है? Options are Max Weber, Anthony Giddens, Emile Durkheim, Auguste Comte. तो बहुत ही पॉपुलर बुक है एंड इजी बुक है, सबको पता होगा। ये बुक है मैक्स वेबर की, which is, uh, written in the year of 1922। Next is who wrote the book the wealth of nation? बहुत ही important book. Adam Smith, Marshall, Robbins, Ricardo. The wealth of nation book है एडम स्मिथ की। A is the correct answer. 27 is who propound the concept of growth pole? Growth pole का कॉन्सेप्ट कौन लेकर आए थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विकास ध्रुव की अवधारणा। Rostow, Gunnar Myrdal, Francis Perroux, von, um, Thunen. तो इसका आंसर जो है वो हो जाएगा सी, फ्रांसिस पेरॉक्स की ग्रोथ पोल का ये लेके आते हैं अवधारणा। Next is 28, which of the following is an example of plan town in India? इनमें से कौन सा भारत में एक नियोजित नगर का उदाहरण है? शिमला, चंडीगढ़, कानपुर, उदयपुर। तो इसका आंसर हो जाएगा B, Chandigarh. B is the correct answer. Next is which of the following is the concept of development? इनमें से कौन सी विकास की एक अवधारणा है? स्टैटिक, डायनामिक, सस्टेनेबल या फिर कॉम्प्लीमेंट्री। तो आंसर हो जाएगा सस्टेनेबल, टिकाऊ, सतत। 30 and the last question for today, in which 5 year plan intensive agriculture program was initiated? किस पंचवर्षीय योजना में गहन कृषि कार्यक्रम शुरू किया गया था? Third 5 year plan, fourth 5 year plan, fifth 5 year plan या फिर सिक्स्थ 5 ईयर प्लान। इसका आंसर जो है वो हो जाएगा ए, थर्ड 5 ईयर प्लान में, और उसका ईयर था 1964 समथिंग। ठीक है, तो आज हमने सॉल्व किए थर्टी MCQs, ठीक है, on development and planning. I hope आपको पसंद आई होगी वीडियो। और अगर आपने और वीडियो नहीं देखी है, मैंने इसके पहले भी बहुत सी वीडियोस बनाई हैं, तो आप प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं। और इसी तरीके से चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, सपोर्ट करते रहें। And thanks for watching this video.